तो फाइनली MarutiSuzuki ने लॉन्च कर दिया है अपना all new Swift fourth generation 2024 model Indian market के अंदर। और आज के वीडियो में बात करने वाले हैं इसी गाड़ी के बारे में। इस गाड़ी में आपको कौन कौन से वेरिएंट्स मिल जाती है, फीचर्स क्या मिल जाती है, न्यू इंजन भी देखने को मिल रही है, तो इंजन का स्पेसिफिकेशंस क्या होने वाली है, सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे ताकि आपको हमारे वीडियोस मिले सबसे पहले। तो Maruti Suzuki Swift 2024 मॉडल में आपको टोटल पांच वेरिएंट्स देखने को मिलती है। पहला है LXI, दूसरा है VXI, then आता है VXI optional, ZXI और फाइनली आता है ZXI plus variant. तो इन वेरिएंट्स में क्या कुछ फीचर्स आपको मिल जाती है ये तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जो ऑल न्यू Swift है उसमें इंटीरियर और एक्सटीरियर में क्या-क्या अपग्रेड्स हमें देखने को मिलती है और इस गाड़ी की प्राइसिंग क्या देखने को मिलेगी। तो सामने आप देख सकते हो MarutiSuzuki Swift का टॉप एंड वेरिएंट जो कि है ZXI plus और ये आप देख सकते हो इसका बिल्कुल बेस वेरिएंट जो कि है LXI। अब यहाँ पे एक्सटीरियर की बात करें तो फ्रंट लुक आप देख सकते हो कि जो ग्लोबल मॉडल था उसी के तरह आपको इंडियन मॉडल में भी सामने का लुक बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। बस इंडियन वेरिएंट के अंदर आपको जो है फॉग लैंप का जो हाउसिंग है वो देखने को मिल जाती है, जो कि ग्लोबल वेरिएंट में हमें देखने को नहीं मिलती है। और बाकी सारी चीजें जो कि एक बड़ा सा पियानो ब्लैक फिनिश में जो ग्रिल आती है, बाकी इसका जो हेडलाइट सेटअप आती है एलईडी प्रोजेक्टर्स विद डीआरएल्स के साथ, ये सब आपको सेम मिलने वाली है जो कि आपको ग्लोबल मॉडल में देखने को मिलता था। चलिए अब अगर इस कार की साइड प्रोफाइल के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी जो ग्लोबल वेरिएंट था उसी के तरह सेम लुक में आपको इंडियन वेरिएंट देखने को मिल जाती है। बस एक छोटा सा डिफरेंस है कि अगर आप इस गाड़ी का base model यानी जो LXI variant है उसको अगर आप लेते हो तो यहाँ पे आपको जो डोर हैंडल्स है वो आपको ब्लैक मैट फिनिश में देखने को मिलेगा, वहाँ पे आपको बॉडी कलर हैंडल्स देखने को नहीं मिलती है। और अगर LXI छोड़ के अगर आप बाकी वेरिएंट्स लेते हो तो वहाँ पे आपको बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स देखने को मिल जाती है। बाकी व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे अगर आप टॉप एंड मॉडल लेते हो ZXI plus तो यहाँ पे आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाती है, जो कि आपको लोअर वेरिएंट्स में देखने को नहीं मिलेगा। लोअर वेरिएंट्स में आपको स्टील रिम्स देखने को मिलती है। हालांकि जो ZXI variant है वहाँ पे आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स देखने को नहीं मिलती है, वहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश में एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल जो गाड़ी का जो साइड प्रोफाइल है वो पहले से ज़्यादा बल्कियर लगती है अगर हम लोग कंपेयर करें ओल्ड जनरेशन Swift के साथ। और अगर हम लोग बात करें डायमेंशन की तो डायमेंशन वाइज स्पेस वाइज आपको जो ओल्ड जनरेशन Swift है उसी के तरह सिमिलर डायमेंशन देखने को मिलेगा। चलिए अब अगर बात करें इसके पीछे के प्रोफाइल की तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि काफ़ी कुछ अपग्रेड हो चुका है। और यहाँ पर भी जो ग्लोबल वेरिएंट के अंदर जो डिज़ाइन मिलती थी आपको वही डिज़ाइन आपको इंडियन वेरिएंट में भी देखने को मिल रही है। यहाँ पे आपको स्मोक ट्रीटमेंट के अंदर एलईडी टेल लाइट्स देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे जो बैक लाइट है जो कि येलो लाइट है वो आपको हेलोजन में देखने को मिलती है। यहाँ पे बम्पर के डिजाइन भी आप अगर देख सकते हो तो सेम आपको जो ग्लोबल वेरिएंट की तरह ही इसका बम्पर का डिजाइन देखने को मिलेगा। तो यही तक कुछ एक्सटीरियर का चेंजेस जो कि आपको न्यू Swift 2024 मॉडल में देखने को मिल जाएगी। चलिए अब इंटीरियर की बात करें तो जो डैशबोर्ड का डिजाइन है ये आपको सेम ग्लोबल वेरिएंट की तरह ही देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको डुअल टोन वाला सेटअप मिलेगा। और अगर क्वालिटी लेवल्स की बात करें तो ये आपको MarutiSuzuki का जो बेलेनो गाड़ी आती है उसी की तरह क्वालिटी लेवल्स आपको इस गाड़ी में भी देखने को मिल जाएगी।
तो क्वालिटी वाइज थोड़ी सी एवरेज हम लोग कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा हाई फाई क्वालिटी आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर हम लोग इंटीरियर की बात करें। यहाँ पे आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी देखने को मिलती है, 10 इंच का बड़ा सा टच स्क्रीन भी देखने को मिलेगा, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे कुछ मॉडर्न फीचर्स आपको इसके इंटीरियर में देखने को मिल जाती है। चलिए अब अगर पावर ट्रेन की बात करें कि इसमें आपको इंजन कौन सा मिलने वाली है, क्या स्पेसिफिकेशंस रहने वाली है, तो इस गाड़ी में आपको सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन देखने को मिलेगा और ये इंजन है 1.2 लीटर का जेड सीरीज पेट्रोल इंजन, जो कि एक नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है। कोई भी टर्बोचार्ज इंजन का ऑप्शन आपको न्यू Swift में देखने को नहीं मिलती है। और इस इंजन के अंदर एक बहुत ही बड़ा सा डाउनग्रेड किया गया है, वो है नंबर ऑफ सिलेंडर्स। पहले आपको जो इंजन मिलती थी वहाँ पे आपको फोर सिलेंडर सेटअप के साथ इंजन देखने को मिलती थी, लेकिन अभी 2024 मॉडल का Swift में आपको थ्री सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा। हालांकि एनवीएच लेवल्स और रिफाइनमेंट की अगर बात करें तो MarutiSuzuki का इंजन है तो थोड़ा सा ज़्यादा रिफाइंड आपको इंजन देखने को मिल जाएगा अगर हम लोग कंपेयर करें बाकी कंपनीज के थ्री सिलेंडर इंजन के साथ। लेकिन अब फोर सिलेंडर इंजन जो कि पहले हमको मिलती थी उस तरह का रिफाइनमेंट शायद हम लोग इस इंजन से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। और सिर्फ सिलेंडर का बात नहीं है, यहाँ पे जो पावर आउटपुट है वो भी पहले से आपको कम देखने को मिलेगा। पहले के Swift में जो इंजन आती थी फोर सिलेंडर वाला इंजन, उसमें आपको 89 bhp का पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता था। लेकिन इस न्यू Swift के अंदर आपको मिलती है 81 bhp का पावर और 112 न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो पावर एंड टॉर्क भी आपको कम देखने को मिलती है न्यू जनरेशन Swift के अंदर। अब इंजन में डाउनग्रेड तो हो गया है, लेकिन एक चीज में अपग्रेड हुआ है, वो है इस कार का fuel efficiency. इस कार का जो fuel efficiency जो कि कंपनी क्लेम कर रही है वो है 25.72 किलोमीटर पर लीटर, जो कि हम लोग मान के चल सकते हैं कि इस सेगमेंट में सबसे ज्यादा Mileage है। यानी आप इस गाड़ी को सिटीज में, हाईवेज में, किसी भी रोड कंडीशंस के हिसाब से चलाओ, आपको Mileage जो है वो बढ़िया ही मिलने वाली है। अब गियरबॉक्स की अगर बात करें तो इस गाड़ी में आपको दो तरह का gearbox, manual gearbox five speed और फाइव स्पीड का ही ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जो कि एएमटी ट्रांसमिशन आती है MarutiSuzuki का, वही वाला ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। चलिए अब अगर न्यू Swift 2024 मॉडल की वेरिएंट्स वाइज फीचर्स की बात करें तो इसका जो base model है जो कि LXI variant है, इसमें आपको काफी बेसिक फीचर्स देखने को मिल जाती है। तो इसमें आपको नॉर्मल एसी देखने को मिलेगा, उसके बाद आपको मिल जाती है ऑल फोर पावर विंडोज, इसके बाद आपको मिल जाती है manual central locking, internally adjustable ORVMs जो कि मैनुअली आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। और इसके अंदर आपको रियर डिफॉगर जो कि आपको बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल जाती है, और साथ ही बेस वेरिएंट से ही आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिल जाती है जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन ये जो हेडलैम्प्स है ये हेलोजन के अंदर होंगे, यहाँ पे आपको एलईडी सेटअप देखने को नहीं मिलेगा। चलिए अब अगर इसके VXI variant की बात करें तो यहाँ पे आपको remote central locking, 7 inch का touch screen infotainment system with Android Auto and Apple CarPlay, electric adjustable ORVMs और व्हील कवर्स, ये सब फीचर्स आपको एडिशनल देखने को मिलेगा अगर हम लोग कंपेयर करें LXI variant के साथ। और अगर आप इस गाड़ी का VXI optional variant लेते हो तो यहाँ पे आपको एक ही एडिशनल फीचर मिलता है जो कि कीलेस एंट्री, और उसी के साथ आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाएगा। बाकी जो फीचर्स VXI model में आती है वो सारे फीचर्स आपको VXI optional model में भी देखने को मिल जाएगी। बाकी आप अगर इसका ZXI variant लेते हो जो कि इसका सबसे ज्यादा ValueForMoney वेरिएंट है, तो यहाँ पे आपको मिल जाती है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वाला एसी, rear AC vents, wireless charger, LED projector headlamps, 15 inch silver alloy wheels, rear washer and wiper और साथ ही इस कार में जो रियर सीट है वो आपको 60-40 सेटअप के साथ मिल जाती है। बाकी आप अगर इसका ZXi plus variant लेते हो तो यहाँ पे जो फीचर्स मिलने वाली है वो है rear view camera, cruise control, 9 inch smart play pro infotainment system, wireless Android Auto Apple CarPlay, LED fog lamps with DRLs, diamond cut 15 inch alloy wheels. ये सारे फीचर्स आपको ZXi plus variant में एडिशनल मिल जाती है। और जो DRL का जो फीचर है ये आपको सिर्फ ZXi plus जो कि टॉप एंड मॉडल है उसी में देखने को मिलेगा। बाकी इसका जो लोअर वेरिएंट्स है इसमें आपको जो DRL है उसके जगह क्रोम की लाइनिंग दी गई है। साथ ही ZXi plus variant में आपको आर्कमिस साउंड सिस्टम भी देखने को मिल जाएगी जो कि एक प्रीमियम साउंड सिस्टम है। अगर आप फीचर्स वाइज देखेंगे तो जो न्यू Swift है 2024 मॉडल, इसमें आपको कुछ कुछ फीचर्स ज़्यादा देखने को मिल जाती है अगर हम लोग कंपेयर करें ओल्ड जनरेशन Swift के साथ। लेकिन अभी भी जो MarutiSuzuki की जो बैलेनो गाड़ी है उससे कम फीचर्स ही आपको देखने को मिलती है। तो यही सारे फीचर्स थे जो कि आपको all new 2024 Maruti Suzuki Swift में देखने को मिल जाती है। और इस गाड़ी में कोई भी एडास या फिर इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक जैसे प्रीमियम फीचर्स देखने को नहीं मिलती है। साथ ही आपको कोई भी हाइब्रिड इंजन भी देखने को नहीं मिल रही है जो कि हम लोग पहले एक्सपेक्ट कर रहे थे। इसके अलावा Safety के अंदर भी काफी कुछ अपडेट किया गया है। अभी आपको सारी वेरिएंट्स में सिक्स एयरबैग्स देखने को मिल जाएंगी। साथ ही आपको मिल जाएगा ABS, EBD, seat belt reminder with pre tensioner and load limiter, reverse parking camera, reverse parking sensor, child ISOFIX mounts और इसके अलावा कुछ एडवांस फीचर्स जैसे ESP, brake assist, electronic stability control, hill hold assist, ये सारे जो फीचर्स है जो कि एडवांस Safety features है ये आपको देखने को मिल जाती है। चलिए अब अगर बात करें ऑल न्यू Swift 2024 मॉडल की प्राइसिंग के बारे में तो इसका जो LXi variant है उसका एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट हो जाती है six lakh forty nine thousand rupees से, जो कि मैनुअल में है। और इसका जो टॉप एंड मॉडल है जो कि ZXi plus dual tone AMT variant के अंदर उसका एक्स शोरूम प्राइस जाती है 9.64 लाख रुपीस तक। ऑन रोड प्राइस डिपेंड करता है कि आपकी स्टेट में ऑन रोड प्राइस कितना है, क्योंकि ऑन रोड प्राइस जो है स्टेट वाइज वेरी कर जाती है। तो यही था all new Maruti Suzuki Swift 2024 model की सारी डिटेल्स। वैसे आपको वीडियो अगर अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.